जोशीमत में बदिनाथ हाईवे बंध होने से बड़ी मुश्किल मलबा आने से फिर बंध हुआ बदिनाथ हाईवे पागल नाले में मलबा आने से बदिनाथ हाईवे पर आवा गमन बाधिर सुबा पांच बचे से हाइवे पर वाहनों की लंबी लाइन, बूसकलन से दो गाओं को खत्रा बड़कोट में मलबा आने से नैशनल हाइवे चुरानवे हुआ बन यमनोत्री हाइवे पर दोबाटा कुथनौर पाली गाड में सडक पर आया मलबा, पेड, मलबा और बोल्डर आने से बंध हुआ हाइवे सडक पर फसे राहगीर, रास्ता खुलने का कर रहे इंतजार रूदर प्याग में देर रास से मुस्तलधार बारिश जारी, बदिनाथ हाइवे दो जगा पर मलबा आने से बन, राजमार्क पर पहाडी से होरा भूसकलन, नरकोटा और सिरोपगड में आया भारी मलबा, बारिश बन होने के बाज चुरू होगा मलबा हटाने का काम पिथोरागड में धार्चुला तहसील के गर्वाधार में भूसकलन, सड़क बन होने से गर्वाधार गाम जा रहे हैं ग्रामिन रास्ते में ही फसे, भूसकलन से कुछ मकान खत्री की जजब में आये, दहशत में लोग आज यूपी में भारी बारिश को लेकर जारी हुआ अलर्ट, नौइडा कानपूर समेथ 10 जिलों के लिए रेड अलर्ट जारी, तो 26 जिलों के लिए मौसम भागने जारी किया येलो अलर्ट आज भी देव भूमी में च्छाय रहेंगे बादल पहाड़ी इलाकों में, आज भारी बारिश का मौसम भागने जारी किया अलर्ट, बहार पर लेंड स्लाइट की भी जारी हुई चेतावनी अम्रोहा में चलती कार में आग लगने से भगदर, कारसवार ने कूट कर बचाई जान, शौट सर्किट के कारण कार में लगी थी आग, दिल्ली से मुरादाबाद जा रहे थे कारसवार लखनो के हुसेन गज में रोडविस बस में लगी भीचनाग, यात्रियों में बची अप्रा तफ्री, दमकल की गाड़ियों ने आग पर पाया काबू कोई हताहत नहीं स्वास्ते मंत्राले की प्रेस कॉंफरेंस आज देश में करोना की स्थिती पर शाम चार बचे होगी प्रेस कॉंफरेंस करोना के ताजा हालात को लेकर देंगे जानकारी राजधानी लखनाओं में डेंगू के दो बच्चों समेथ 11 और नए केस आये सामने लोगबंदू अस्पताल में दो बच्चे डेंगू से पीरित हुए भरती गाज़ेबाद में डेंगू के 16 मरीज मिले अब तक 19 लोगों में हुई पुस्टी स्वासे महकमा डेंगू से बचाव की तैयारियों में जुटा फिरोदाबाद और मैंधूरी में भी कई बच्चों में मिले मील एक्यूट इंसेफिलाइटिस सिंड्रोम के लक्षन सौसे भाग ने अन्य जिलों में भी लक्षन के अधार पर दिये जाज के निर्दे और एया में मंडी समीथी के पास नैशनल हाईवे पर बड़ा सड़ा खासा तेज रफतार बाइक खड़ी DCM से टकराई बाइक पर सवार तीन युवकों की हास्से में मौत दो बाइकों पर सवार होकर लोग इटावा की तरफ से कानपुर की तरफ जा रहे थे हापुर में मेरट रोट फ्लाइओर पर अचानक CNG से भराट टैंकर लीक हो गया मौके पर भगदर जैसा महौल अपनी अपनी गारियां छोड़ कर भागे लोग